Hi superfans, I'm Swapnil and ये है the new mutants का complete breakdown with hidden details and Easter eggs. 20th century की आखिरी कोशिश xmen franchise को reboot करने की with the totally new mutants की team जिनका सामना होता है एक unknown villain से जिसे हराने के लिए only solution is खुद का control वापस पाना। Welcome back to my series Road to DeadpoolAndWolverine, जहां मैं back to back every week breakdown कर रहा हूं every x men movies का। एंड अगर ये series आपको अच्छी लग रही है एंड फ्यूचर वीडियोस जिनमें आएंगे Deadpool के 2 parts का breakdown, तो वो आप मिस नहीं करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। Without wasting any more time, spoilers warning के साथ let's begin the breakdown. Movie की शुरुआत होती है लोगो से एंड हॉरर जनरे की होने की वजह से यहाँ 20th century fax का लोगो फॉन्ट भी मैच करता है मूवी के इस क्रीपी लुकिंग फॉन्ट से। अब पिछली x men मूवी जहाँ एक्सेवियर या जीन ग्रे के वॉइस ओवर से मूवी शुरू होती थी, ये मूवी शुरू होती है डैनियल moonstar के वॉइस ओवर से। डैनियल moonstar ए के ए मिराज एक नेटिव अमेरिकन म्यूटेंट है। यस, वैसे ही नेटिव अमेरिकन जैसे एको है। अब उसकी पावर्स है मैनिफेस्ट करना लोगों के ग्रेटेस्ट फियर्स को एंड उन्हें रियल वर्ल्ड में ले आना। यहाँ उसका वॉइस ओवर एक्सप्लेन करता है एक नेटिव अमेरिकन प्रोवर्ब कि everyone has two bears inside them and ये काफी पॉपुलर प्रोवर्ब है जहां एक बेयर रिप्रेजेंट करता है ह्यूमंस का गुड नेचर, वहीं दूसरा रिप्रेजेंट करता है बैड नेचर एंड इन दोनों बेयर्स की फाइट में वही जीत सकता है जिसे तुम फीड कर रहे हो। इन सिंपल वर्ड्स, इंसान अच्छा या बुरा होता नहीं है, वो धीरे धीरे बनता है, which means कि कभी भी तुम साइड स्विच कर सकते हो, यानी अच्छे से बुरा एंड बुरे से अच्छा भी। So it's a good life lesson. But इस मूवी का फर्स्ट सीन डैनी की लाइफ में बहुत सारी बैड थिंग्स लेके आता है, क्योंकि सोती हुई डैनी को उठाता है उसका फादर विलियम, जो उसे बताता है कि उनके रिजर्वेशन पे अटैक किया है एक अननोन एंटिटी ने। ये है एक डीमन बेयर जो हॉन्ट करता है डैनी को। सेम चीज कॉमिक्स में भी दिखाई गई है एंड ये बेयर फिर से दिखेगा तो तब इसकी डिटेल्स डिस्कस करते हैं। अब वो जब घर से भागते हैं तो वेदर समर है, लेकिन इस डीमन बेयर के मैनिफेस्टेशन की वजह से यहाँ स्नो गिरते हुए दिखती है एंड आगे भी जब भी वो आएगा तो ऐसे ही स्नो दिखेगी। फियर की फीलिंग के साथ जनरली कोल्डनेस को जोड़ा जाता है, जैसे डर के मारे हाथ पैर ठंडे पड़ जाते हैं, वैसे ही ये डीमन बेयर कोल्डनेस अपने साथ लेके आता है। अब विलियम डैनी को एक पेड़ के पीछे छुपा के जब खुद आगे जाता है तो वो मारा जाता है एंड जब डैनी भागने की कोशिश करती है तो वो भी नॉकड आउट हो जाती है, जिसके बाद जब उसे होश आता है तो वो हैंडकफ्ड होती है एक हॉस्पिटल में। इस हैंडकफ में हम ब्लिंक करती हुई रेड लाइट देख सकते हैं। ये चीज सिमिलर है इनहिबिटर कॉलर के जो डेडपूल मूवीज में हम देख चुके हैं, हिंटिंग कि उसकी पावर्स यहाँ पे ब्लॉक करने के लिए ऐसा किया गया है। आगे हमें पता चलेगा कि ये हॉस्पिटल है मिलबरी हॉस्पिटल। कॉमिक्स में मिस्टर सिनिस्टर का एक और नेम है Nathan Milbury and Fox franchise उसी को मेन x men विलन के रूप में दिखाने की प्लानिंग में थी, बट then Disney ने उसे खरीद लिया एंड उन्हें सब कुछ डिले करना पड़ा। लेकिन फ्यूचर में x men विलन के रूप में मिस्टर सिनिस्टर दिखने वाला है जल्दी ही mcu में। अब इस हॉस्पिटल को चलाती है डॉक्टर सिसिलिया रेयस। कॉमिक्स में सिसिलिया एक मेडिकल डॉक्टर ही है, लेकिन साथ में वो जनरेट कर सकती है एक फोर्स फील्ड, जिसके कारण उसका super hero name force field है। उसके कोट पे हम नोटिस कर सकते हैं ये डायमंड बैच, जो कि पहली नजर में वियर्ड दिखता है, बट मिस्टर सिनिस्टर के बारे में जो जानते हैं एंड जिन्होंने x men 97 सीरीज देखी है उनको पता होगा कि उसका ट्रेडमार्क है यही डायमंड, जो उसके कपड़ों पे एंड उसके सिर पे भी है।
एंड उसके कंट्रोल्ड बाकी लोगों के सिर पे भी दिखता है। बाय the way अगर x-Men 97 का breakdown नहीं देखा है तो कार्ड्स की प्लेलिस्ट से बाद में जरूर चेकआउट कर लेना। कॉमिक्स में रेयस x-men टीम के साथ थी, बट यहाँ वो काम कर रही है सिनिस्टर के लिए, जो हमें इस मूवी में नहीं दिखेगा। अब वही डैनी से मिलती है और उसे एक्सप्लेन करती है कि उसकी फैमिली और रिजर्वेशन के बाकी सभी लोग मारे गए और वो अकेली सर्वाइवर है। ऑल्सो वो कहती है कि वो जिसके लिए काम करती है वो म्यूटेंट्स को आइडेंटिफाई करके उन्हें यहाँ लाता है, हिंटिंग कि वो चार्ल्स एक्सेवियर की बात कर रही है, क्योंकि पास्ट मूवीज में वही ऐसे करते हुए दिखा था। बट हम जानते हैं कि वो सिनिस्टर की बात कर रही है जो म्यूटेंट्स पे एक्सपेरिमेंट के लिए ऐसे करता है। अब डैनी मिलती है और चार यंग टीनेजर से, इनमें हमें दिखता है सैम गथरी एक कैनन बॉल, जो थर्मोकेमिकल एनर्जी फील्ड से प्रोपल्जन क्रिएट करता है, यानी कि वो अपनी बॉडी को एक ब्लास्ट के साथ थ्रो कर सकता है। Next is Illyana Rasputin A K Magik, जो मैजिक कंजर करके वेपन्स क्रिएट कर सकती है एंड ट्रेवल कर सकती है एक और डायमेंशन लिम्बो में। कॉमिक्स में वो कोलोसस की सिस्टर है, जो रिलेशन यहाँ कंफर्म नहीं किया गया, लेकिन उसके हाथ का पपेट मैच करता है कॉमिक्स के लॉकहीड से, जो पेट ड्रैगन था किटी प्राइड का, एंड then Ileana के पास पहुंच गया था। Next is Roberto da Costa A K Sunspot, जो अपनी बॉडी को ट्रांसफॉर्म कर सकता है ह्यूमनॉइड सन में, जैसे अगेन हम x-Men 97 में देख चुके हैं। And last is Rahne Sinclair A K Wolfsbane, जिसकी पावर्स है लाइकेंथ्रोपी, यानी कि म्यूटेंट पावर्स से वो खुद को ट्रांसफॉर्म कर सकती है एक वुल्फ में। यहीं पे बात करते वक्त ये पांचों अपनी अपनी ट्रेजेडीज एक दूसरे को बताते हैं। सैम ने एक माइन डिस्ट्रॉय कर दी थी जिसमें उसका फादर और उनके कोवर्कर्स मारे गए थे। रॉबर्टो ने एक्सीडेंटली अपनी गर्लफ्रेंड को जला दिया था। रेन अपने ऐसे गांव से भाग के आई है जो उसे डिमोनिक मानते थे, एंड इलियाना के पास में वो चाइल्ड स्लेव थी एंड उसे हॉन्ट करते थे other worldly beings called the smiley man. And इन सब की ट्रेजेडी के बाद ही इनको यहाँ लाया गया है। अब रेयस ने अपनी पावर से एक फोर्स फील्ड क्रिएट कर रखी है ताकि कोई भी फैसिलिटी से भाग ना पाए, एंड ये डैनी अच्छे से फील करती है जब वो भागने की कोशिश करती है। इलियाना जब डैनी की इंसल्ट करती है तो वो इंटिमिडेट होती है और भागने में फेल होने के बाद वो ट्राई करती है एक टावर पे चढ़ के जंप करने को, लेकिन उसे कूदने से रोकती है रेन, एंड दोनों का आपस में इंटरेस्ट दिखता है जो कुछ देर में और क्लियर होगा। उसी रात को सैम लॉन्ड्री रूम में होता है जब उसे विजन आती है उसके फादर थॉमस और उनके कोवर्कर्स की जो उस माइन एक्सीडेंट में उसकी वजह से मारे गए थे। बट then एक हिट से वो बैक टू रियलिटी आ जाता है। अब ये सब कुछ हो रहा है डैनी की पावर्स की वजह से, जो धीरे धीरे आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, एंड उसे मॉनिटर करने वाली स्क्रीन पे हम सायोनिक एनर्जी डिटेक्टेड की वार्निंग देख सकते हैं, जो फिलहाल के लिए उसे तो सिर्फ हॉरर ड्रीम्स दे रही है, बट बाकियों को उनके वर्स्ट मैनिफेस्टेड टॉर्चर्स दे रही है। अब अगले दिन बाथरूम में नहाते टाइम रेन की पीठ पे एक मार्क दिखता है जो डब्लू का साइन है, मे बी उसकी वुल्फ जैसे दिखने वाली पावर्स को मार्क करते हुए, या फिर डब्लू फॉर विच जो उसके गांव के लोग उसे मान रहे थे। बट then ये एक उल्टा एम भी है जैसा बिशप के फेस पे है, यानी कि उनका म्यूटेंट मार्क। अब टीवी पे वो देखते हैं एक show Buffy the Vampire Slayer जो 1997 में शुरू हुआ था, एंड इसी शो की स्टोरी लाइन एंड हॉरर से इंस्पायर्ड है इस मूवी का डायरेक्शन भी। इसी शो के दो कैरेक्टर्स टीवी पे किस करते हुए दिखते हैं, जो चीज मूवी में थोड़ी देर बाद होने वाली है। लेकिन कुछ देर बाद इलियाना अगेन डैनी की इंसल्ट करती है एंड गुस्से में डैनी उस पर अटैक करती है, लेकिन बीच में आ जाती है रेयस और दोनों को ही सॉलिटरी कंफाइनमेंट में डाल देती है। अब अपने पपेट ड्रैगन लॉकहीड के साथ इलियाना अपने बचपन की हॉरर ड्रीम जीती है अगेन, जहां चादर में छुपी इलियाना को हॉन्ट करते हैं ये टॉल स्माइली मास्क पहने हुए आदमी। अब ये रेफरेंस हो सकता है the new mutants comics में दिखा एक ग्रुप the right का, जिन पे इसी तरह के स्माइली फेसेस बने हुए दिखते हैं। बट then आगे इलियाना बताएगी कि ये लोग जो उन्हें चाइल्ड स्लेव्स के रूप में टॉर्चर करते थे वो ऐसा करके हंसते थे, जिस रीजन से वो उन्हें स्माइली मैन के रूप में जानती है। दूसरे रूम में ट्रैप डैनी भी ट्रिगर होती है और उसके रूम में स्नोफॉल होते हुए दिखता है, हिंटिंग अगेन कि डेमन बेयर is coming, जो उस पर ऑलमोस्ट अटैक भी करता है। एंड क्योंकि दो तीन बार डीमन बेयर की बात हो गई है तो ये एक्चुअल में बिलोंग करता है the new mutants की comic series demon bear saga से, जो स्टोरी लाइन कवर हुई थी न्यू म्यूटेंट इशू 18 से 20 के बीच में। एंड इस स्टोरी लाइन में भी डीमन बेयर अटैक कर रहा था म्यूटेंट्स की टीम को उनके न्यूएस्ट मेंबर डैनी को मारने के लिए। बट जब ये डीमन बेयर यहाँ एंट्री करता है तो डॉक्टर रेयस मॉनिटर पे नोटिस करती है एक notification anomaly detected, which means कि कोई ऐसी चीज जो एग्जिस्ट नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वो मैनिफेस्ट हो रही है डैनी की पावर से। बट then कुछ देर बाद वो गायब हो जाती है। अब रेयस डैनी को लेके जाती है टेस्ट के लिए एंड यहाँ वो उसे बताती है रैटल स्नेक्स का ये fact.
Did you know baby rattlesnakes are more dangerous than adult ones? They haven't learned how to control how much venom they secrete.
Yes, ये ट्रू है, लेकिन साथ में ये मेटाफोरिकली कंपेयर करता है डैनी को उस बेबी रैटल स्नेक से जिसे अपनी पावर्स कंट्रोल करनी नहीं आती एंड वो किसी को भी हर्ट कर सकती है। रेयस कहती है कि जिन x-men को वो अब सुपर हीरोज के रूप में जानती है उन्होंने भी अपने अर्ली डेज में कई लोगों को हर्ट किया होगा।
Even the mutants we call heroes today, when they first got their powers, chances are they hurt someone.
Yes, ये भी सच है, क्योंकि इनमें आते हैं Logan, Jean Grey, Rogue, Magneto and बहुत सारे यंग म्यूटेंट्स जिन्होंने अपने बचपन में पावर्स डेवलप करते वक्त कई लोगों को हर्ट किया था। इसी ट्रीटमेंट के टाइम रेन जाती है चैपल में, जहां उसे कुछ और विलेजर्स की आवाजें सुनने लगती है जो उसका पीछा करते हैं। लेकिन थोड़ी देर में सब कुछ रुक जाता है क्योंकि ये बस शुरुआत है। अब रात को इलियाना रेस की कॉफी में स्लीपिंग पिल्स डालती है और वो सभी पूरी फैसिलिटी में मजे से घूमते हैं। अब ये सब बैठ के गेस करते हैं कि रेयस किसके लिए काम करती है। इस मोमेंट पे रॉबर्टो अपने सिर पे टैप करता है, कंफर्मिंग कि सभी को यहाँ लगता है कि वो चार्ल्स एक्सेवियर के लिए काम कर रही है। रेन डैनी को ले जाती है अपने साथ एक वेंट के थ्रू हॉस्पिटल के बाहर, जो एक्चुअल में इस फैसिलिटी की सिमेट्री है। अब इस सिमेट्री में हमें बहुत सारे टूमस्टोन दिखते हैं, जिसमें से एक है 138, जो रेफरेंस है new mutants की वॉल्यूम 1 इशू 38 का, जिसके कवर पे इसी तरह के टूमस्टोन्स बने थे। लेकिन साथ ही में ये भी हिंट मिलती है कि कई सारे म्यूटेंट्स इस फैसिलिटी में मारे गए हैं जिन्हें यहाँ दफनाया गया होगा। अब यहीं पे आसमान को देखते हुए डैनी एंड रेन किस करते हैं एंड फोर्स फील्ड की वजह से ये स्काई रेड ग्लो करता है। ये एग्जैक्टली मैच करता है एक्सेवियर्स के सेरेब्रो रूम के इस सीन से। इसी मोमेंट पे रॉबर्टो स्विमिंग करने जाता है इलियाना के साथ, जिसे वो भी किस करता है, बट then वो डिसअपियर हो जाती है एंड रॉबर्टो को दिखती है उसकी मरी हुई गर्लफ्रेंड जो अभी भी जल रही है। यस, यही वो गर्लफ्रेंड थी जिसे उसने गलती से जला के मार दिया था। अब अगेन डर से वो अपनी पावर्स का कंट्रोल खो देता है एंड जब रेयस को होश आता है तो मॉनिटर में हम इलियाना को उसके रूम में देखते हैं, which means कि जो इलियाना पूल में दिखी थी वो एक्चुअल में रोबर्टो का मैनिफेस्टेशन ही था। टाइम पे पहुंच के रेयस उसे पुल में पुश करती है और बचाती है, जिसके बाद वो इलियाना को सॉलिटरी कंफाइनमेंट में डालती है। अब अगेन रेयस डैनी पे एक्सपेरिमेंट करती है, लेकिन साथ ही में डैनी रेयस की मेमोरीज में देखती है, जहां उसे पता चलता है कि उसने कई सारे एक्सपेरिमेंट किए हैं यंग म्यूटेंट चिल्ड्रंस पे। एंड यस, यहाँ पे जो फ्लैशबैक सीन हमें देखने मिलता है वो लोगन मूवी का एग्जैक्टली यही सीन है। इस सीन में हम एक्स ट्वेंटी थ्री लॉरा को भी देख सकते हैं। इसी ड्यूरेशन में नहाती हुई रेन भी अपने फियर को मैनिफेस्ट करती है एंड वहां पहुंचता है क्रेग सिंक्लेयर, जो उसे विच मान के टॉर्चर कर रहा था एंड रेन ने ही उसे मारा था। एंड अगेन वो उसकी नेक पे हॉट मेटल से डब्ल्यू प्रिंट कर देता है। इंस्टेंटली वो वुल्फ में ट्रांसफॉर्म होकर भागती है एंड जब बाकियों से वो मिलती है तो उसके बॉडी पे फिजिकल मार्क देख के उन्हें रियलाइज होता है कि ये उनकी ड्रीम्स नहीं रियलिटी है। इसी के पैरेलल इलियाना को भी अपने रूम में विजन दिखती है स्माइल मैन की एंड जब वो भी उनके पास पहुंचती है तो उसे आइडिया लग जाता है कि ये सब कुछ हो रहा है डैनी की वजह से, जिसे खुद ही नहीं पता कि उसकी पावर्स क्या है। वो डैनी पे अटैक करती है और उसे ले जाती है लिम्बो में। यस, ये लिम्बो एक्चुअल में एक फायरी पॉकेट डायमेंशन है जहां पर कॉमिक्स की मैजिक ने ट्रेन किया था खुद को एंड उसका ब्लू कलर का सोल स्वॉर्ड वहीं से आया था। लेकिन मूवी में इसे एक इमेजिनरी वर्ल्ड के रूप में दिखाया गया है जो मैजिक ने क्रिएट किया है खुद के सेफ स्पेस के रूप में। इस अटैक से डैनी खुद को बचाती है इलियाना की वीकनेस देख के एंड then Reyes दोनों को सेपरेट करती है। अब रेयस अपने एम्प्लॉयर से कंसल्ट करती है एंड उसे इंस्ट्रक्शन मिलते हैं डैनी का डीएनए सैंपल लेके उसे मारने का, और ये इंस्ट्रक्शन किसी और से नहीं एसेक्स कॉर्पोरेशन से ही आ रहे हैं, जिस नाम के ऊपर हमें दिखता है ये डायमंड लोगो भी, अगेन कंफर्मिंग कि ये मिस्टर सिनिस्टर का ही कॉर्पोरेशन है। अब डैनी को रेयस फिर से ले जाती है एक्सपेरिमेंट के लिए, लेकिन रेन को आइडिया लग जाता है कि कुछ गड़बड़ होने वाली है। वो जिस टीवी रूम में बाकियों से मिलती है वहां अगेन टीवी पे चल रहा है बफी the vampire slayer का ये एपिसोड, जो एक्चुअल में फोर्थ सीजन का एपिसोड हश है। इस एपिसोड में बफी के टाउन पे कुछ एलियंस ने अटैक किया था, जिनका लुक एग्जैक्टली मैच करता है वैसे ही स्माइली मैन से, जो थोड़ी देर में यहाँ अटैक करने वाले हैं। अब रेयस डैनी को बेहोश करके पॉइजन से मारने की कोशिश करती है एंड अगेन डैनी के डर की वजह से बाकी सभी के ग्रेटेस्ट फियर्स मैनिफेस्ट करने लगते हैं। इलियाना और सैम पे अटैक करते हैं स्माइली मैन, जिनमें से एक रोबर्टो पे भी अटैक करता है, लेकिन वो अपनी पावर यूज करके उसे हिट कर देता है। रेयस डैनी का ब्लड सैंपल लेके उसी तरह के एक ब्रीफकेस में रखती है जैसा x men अपोकलिप्स में हमने पोस्ट क्रेडिट सीन में देखा था। लेकिन डैनी के मरने से जस्ट पहले रेन पहुंचती है एंड अपने वुल्फ फॉर्म में रेयस को इंजर्ड करती है और भागने पे मजबूर कर देती है। यहाँ इलियाना डर के टेलीपोर्ट कर जाती है एंड सैम को मौका मिलता है अपनी पावर्स यूज करने का, लेकिन वो फिर से लिम्बो से वापस आती है अपनी blue colour comics accurate soul sword लेके, जिनसे वो बाकी बचे स्माइली मैन का खात्मा करती है। अब सभी new mutants फिर से रीग्रुप होते हैं एंड रेयस के ऑफिस में ही इलियाना अपनी फाइल निकालती है, जिससे उन्हें क्लियर होता है कि उन्हें ट्रेन किया जा रहा है किलर्स के रूप में, बट वो भी x men के लिए नहीं, एसेक्स कॉर्पोरेशन के लिए। एंड यही वो लोग रियलाइज करते हैं कि भागने के लिए उन्हें रेयस को मारना पड़ेगा। जब वो उन्हें मिलती है तो वो भी ये कंफर्म करती है कि उसी ने उन्हें जिंदा रखा है ताकि वो फ्यूचर में एसेक्स के लिए काम कर सके। लेकिन साथ ही में वो ये भी कहती है कि डैनी को मरना पड़ेगा क्योंकि वो सबसे खतरनाक है। अब रेयस सभी को अपनी पावर से ट्रैप करती है और सफोकेट करके डैनी को बेहोश कर देती है, लेकिन अपने सबसे बड़े फियर को फेस करने की वजह से डैनी मैनिफेस्ट कर लेती है the demon bear को।
वही क्रिएचर जो स्टार्टिंग से डैनी को स्टॉक कर रहा था एंड वो इस कंपाउंड में एंटर होता है रेयस के फोर्स फील्ड को तोड़ते हुए एंड उसे ही खा जाता है। बेहोश डैनी को बाकी सभी लोग दूर ले जाते हैं एंड सिर्फ इलियाना बिना डरे इस डीमन बेयर से फाइट करने जाती है। यहीं जब रेन एंड सैम उसे रोकने की कोशिश करते हैं ये कहते हुए कि वो बेयर मैजिक से बना है,
That thing will kill you.
He's right, it's magic.
तो इलियाना कहती है
So am I.
Yes, magik उसका सुपर हीरो नेम है। एंड जैसे ही वो लिम्बो के थ्रू रियल वर्ल्ड में आती है तो उसके साथ का लॉकेट पपेट एक्चुअल में एक रियल लाइफ ड्रैगन में चेंज हो जाता है, जिसके साथ मिलके वो फाइट करती है डीमन बेयर से। इलियाना के बाद बाकी सभी लोग भी एक एक करके रियलाइज करते हैं कि उन्हें भी अपने फियर्स को ओवरकम करना पड़ेगा। एंड सैम के बाद रोबर्टो भी उससे फाइट करता है एंड रेन बहुत देर तक अनकॉन्शियस डैनी को उठाने की कोशिश करती है, लेकिन फाइनली उसे भी फाइट में इन्वॉल्व होना पड़ता है। अनकॉन्शियस डैनी अपने माइंड में मिलती है अपने फादर से। अब ये एक ऑल्टरनेट रेल्म या स्पिरिट वर्ल्ड हो सकता है, but I think it's all in Danny subconscious mind, जो उसे मौका देता है अपने फादर से एक बार फिर से बात करने का, लेकिन साथ ही खुद को एक रिमाइंडर देने का कि सब कुछ उसके कंट्रोल में ही है। अब जब वो रियल वर्ल्ड में उठती है तो वो उस डीमन बेयर को कन्फ्रंट करती है, उससे लड़के नहीं बल्कि उसे काम डाउन करके, इनडायरेक्टली अपने फियर्स को काम डाउन करके, जिसके साथ ही वो बेयर डेसिपेट हो जाता है। अगली सुबह होते ही पांचों new mutants अपना सामान लेके इस कंपाउंड से जाते हैं बाहर उस नियर बाय टाउन को ढूंढने जो रेयस के हिसाब से 20 मील दूर था, जहां डैनी मूवी की स्टार्टिंग का डायलॉग रिपीट करती है उसका कंक्लूजन देते हुए कि अच्छे और बुरे में से जीतेगा वही जिसे तुम फीड करोगे। एंड यहीं पे ये मूवी खत्म होती है। आई थिंक रीवॉच में मूवी मुझे उतनी बुरी नहीं लगी जितनी उस टाइम लगी थी। मे बी उसका रीजन शायद मूवी की रिलीज डेट बार बार डिले करना रहा होगा। लेकिन आपने अगर मूवी देखी है तो मूवी के बारे में अपने थॉट्स एंड इस वीडियो के बारे में अपने थॉट्स मुझे कमेंट्स में जरूर बताना। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ एंड दैट इज समथिंग जो रियली मुझे मोटिवेट करती है। सो कमेंट जरूर कर देना। नेक्स्ट एंड स्क्रीन से रिकमेंडेड वीडियोस भी चेकआउट कर लेना एंड वीडियो अगर एंड तक देख रहे हो तो लाइक भी कर देना क्योंकि वो एकदम फ्री है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अब हॉरर जेनरे की होने की वजह से 20th century fax fax fuck.